हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल नेक्स्ट रोजगार में। और इस वीडियो में हम बात करेंगे बचेली केवीएस में आई हुई टीचर वैकेंसी की। ये देख सकते हैं, ये ऑफिशियल वेबसाइट है और यहाँ पर आएंगे तो देख सकते हैं यहाँ पर आपको एप्लीकेशन का फॉर्मेट मिल जाएगा। अगर आप एडवर्टाइजमेंट को देखना चाहते हैं तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हमने यहाँ पर डाउनलोड कर लिया है इस नोटिफिकेशन को। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये ऑफिशियल नोटिस यहाँ पर जारी किया गया है। और यहाँ पे अगर पोस्ट डिटेल की बात करते करें तो पीआरटी के अंतर्गत यहाँ पे जो वैकेंसीज़ हैं उसका यहाँ पे इंटरव्यू डेट यहाँ पर देख सकते हैं मेंशन किया हुआ है। 12 मार्च सुबह 9 बजे से आपके कंडक्ट किए जाएंगे। डे रहेगा आपका संडे। Then उसी तरीके से टीजीटी टीचर की बात करें तो टीजीटी टीचर के अंतर्गत जो वैकेंसीज़ हैं उसमें Hindi, English, Sanskrit, mathematics, science and social science, तो इसके लिए जो इंटरव्यू कंडक्ट किए जाएंगे 13 तारीख की डेट पे कंडक्ट किए जाएंगे। जबकि आपके जो पीजीटी टीचर होते हैं, व्याख्याता लेक्चरार की जो वैकेंसीज़ हैं उसके लिए इंटरव्यू देख सकते हैं चौदह तारीख की डेट पे कंडक्ट किए जाएंगे। अगर सब्जेक्ट की बात करें तो हिंदी है आपके, इंग्लिश है, mathematics, physics, chemistry, biology, economics, यहाँ पे देखेंगे कॉमर्स और कंप्यूटर साइंस, इन सभी की वैकेंसीज़ हैं। साथ ही साथ अगर हम अदर टीचर की बात करें तो कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर की वैकेंसी है, स्पोर्ट्स कोच की वैकेंसी है, then उसके बाद एकेडमिक काउंसलर की वैकेंसी है, यहाँ पे म्यूज़िक टीचर की वैकेंसीज़ हैं, योग और स्पेशल एजुकेटर की भी वैकेंसीज़ हैं। तो देख सकते हैं जो रजिस्ट्रेशन यहाँ पर आ, स्टार्ट होगा सुबह सुबह देख सकते हैं आठ बजे से नौ बजे के बीच में स्टार्ट होगा रजिस्ट्रेशन। Then interview आपके नौ बजे से कंडक्ट किए जाएंगे। सेम नोटिस इंग्लिश में भी है, आप देख सकते हैं। यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपके एजुकेशन क्वालिफिकेशंस की बात करें तो एज लिमिट यहाँ पर देख सकते हैं 65 ईयर तक के कैंडिडेट हैं यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर देखेंगे एसेंशियल क्वालिफिकेशंस को, जैसे कि अगर हम बात करें पोस्ट ग्रेजुएट टीचर की तो यहाँ पर देख सकते हैं आपके पास इंटीग्रेटेड कोर्स है एमएससी दो साल का, जो एनसीईआरटी से कंसर्न इम्प्रूव्ड है। तो ऐसे बीएड की डिग्री को यहाँ पर मांगा गया है। Then उसके बाद यहाँ पर सब्जेक्ट मांगा गया है तो सब्जेक्ट के कॉम्बिनेशंस भी दिए हुए हैं। जैसे कि अगर आप केमिस्ट्री के लिए अप्लाई करना चाहते हैं पीजीटी के लिए तो केमिस्ट्री ऑब्लिक बायोकेमिस्ट्री अगर आपने आपके पास है 50% के साथ मास्टर डिग्री है इन सारे ही सब्जेक्ट में, तो आप जिस सब्जेक्ट के लिए अप्लाई करना चाहते हैं उस सब्जेक्ट के लिए आप कर सकते हैं। Then उसी तरीके से पीजीटी कंप्यूटर साइंस की <clears throat> vacancy है जिसमें एमएससी मास्टर डिग्री के साथ आपका यहाँ पर मास्टर डिग्री के साथ आपका बीएड मांगा गया है। और भी जो क्वालिफिकेशंस हैं इसको आप केयरफुली यहाँ से पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं। जैसे कि बी या बीटेक आपने किया हुआ है कंप्यूटर साइंस से और उसके बाद आपने बीएड भी किया हुआ है, तो ये आप अप्लाई कर सकते हैं। देन इसी तरीके से आप देख सकते हैं टीजीटी टीचर के लिए वैकेंसीज़ हैं। तो जनरली टीजीटी टीचर्स की अगर हम शॉर्ट में यहाँ पे रिक्रूटमेंट में जो क्वालिफिकेशंस को डिस्कस करें तो आपका यहाँ पे बैचलर डिग्री प्लस आपका बीएड होना अनिवार्य है। और आप अगर पीआरटी के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो सी टेट जो होते हैं उसमें जो क्लास वन से लेके फिफ्थ क्लास के लिए होता है वो आपके पास होना चाहिए सी टेट क्लियर। अगर इसी तरीके से अगर टीजीटी के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास क्लास सिक्स से लेकर एट तक के जो क्वालिफिकेशन सी टेट क्वालिफाई मांगा जाता है वो होना चाहिए। प्लस आपके पास यहाँ पर बैचलर डिग्री होनी चाहिए, प्लस आपका बीएड होना चाहिए। जबकि पीआरटी के लिए twelfth plus higher secondary pass out और डीएड या फिर बीएड प्लस सीटेट होना अनिवार्य है। तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हैं, ये सारी चीज़ें ये देख सकते हैं जो मैंने आपको बताया, फिफ्टी परसेंट एटलीस्ट होने चाहिए। देन उसके बाद यहाँ पर योगा टीचर की बात करें तो योगा टीचर के लिए ग्रेजुएशन प्लस आपका डिप्लोमा होना चाहिए योगा में। म्यूज़िक टीचर के लिए आपके पास ट्वेल्थ प्लस म्यूज़िक में डिग्री होनी चाहिए। देन उसके बाद स्पोर्ट्स कोच की बात करें तो डिप्लोमा या डिग्री होना चाहिए और जो है ग्रेजुएशन इन कंसर्ट फ़ील्ड यानी कि आपके गेम्स एंड स्पोर्ट्स वाले जो फील्ड हैं वो सब में आपका यहाँ पे ग्रेजुएशन होना चाहिए। देख सकते हैं यहाँ पर कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए बी या बीटेक मांगा गया है या MSc IT BSc computer science या फिर पीजीडीसी आपने किया है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। देन उसके बाद यहाँ पर आ, देख सकते हैं <clears throat> एकेडमिक काउंसलर के लिए एमए मांगा गया है साइकोलॉजी में या फिर एमएससी जो है रेगुलर डिग्री यहाँ पे वन ईयर का अगर आपके पास काउंसलिंग में डिप्लोमा है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरीके से स्पेशल एजुकेटर के लिए, स्पेशल एजुकेटर का मतलब है दोस्तों कुछ ऐसे बच्चे हैं जो स्पेशल चाइल्ड है, उनको स्पेशल एजुकेशन की ज़रूरत होती है, जो थोड़े से दिव्यांग कैटेगरी में आते हैं। तो ऐसे जो कैंडिडेट या स्टूडेंट्स को हम स्पेशल एजुकेशन के अंतर्गत कंसिडर करते हैं। तो इसके लिए स्पेशल एजुकेटर की वैकेंसीज भी आती हैं टीचर की, और इसमें स्पेशल एजुकेशन में बीएड भी मांगा जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको चेक कर लेनी है, फिर अप्लाई करनी है। अगर हम सैलरी की बात करें तो देख सकते हैं पीजीटी टीचर के लिए यहाँ पर थर्टी टू Hundred sorry thirty two thousand five hundred की सैलरी आपको प्रोवाइड की जाएगी, जबकि टीजीटी के लिए thirty one thousand two hundred fifty rupees, जबकि पीआरटी के लिए छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर के लिए देख सकते हैं क्लास थ्री से लेके फाइव के लिए छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपये, कंप्यूटर इंस्ट्रक्टर सिक्स क्लास से लेके टेंथ तक के लिए इकतीस हज़ार रुपये, वोकेशनल जो है इंस्ट्रक्टर के लिए भी छब्बीस हज़ार है, योगा के लिए भी छब्बीस हज़ार है, जबकि एकेडमिक काउंसलर के लिए यहाँ पे इकतीस हज़ार दो सौ पचास रुपये है। यहाँ पे किसी तरीके के टी ए डी ए नहीं प्रोवाइड किए जाएंगे। सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं यहाँ पर। अप्लाई करने से पहले एप्लीकेशन का फॉर्मेट ऊपर में दिया हुआ है, आप यहाँ से वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ से यहाँ से डाउनलोड कर लेंगे और फॉर्म को फिल कर रजिस्ट्रेशन करा सकते हैं। तो I hope ये वीडियो, ये वैकेंसी आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, धन्यवाद। बने रहिए नेक्स्ट रोजगार के साथ।